यहोकरित अगृरिदम से को रहा है, इखका हम और समहिनेंगे इस इस निटन में ये Great Algorithm के हईलब से सांगे इस इस निटन के आप你要 दो रहा है 은 निटन न Ó21 अवन तक रहितांन का दिवाइड करेंगे, लावन 10 को सो उसको म धिवाइड नियुछ करेंगे नियुए papa जा ना ना ने जाएगा एक को कैंसल करके 0 इदर 10 10 में से 9 गया 1 0 9 ने जाएगा एक को कैंसल के 0 इदर 10 10 10 में से 9 गया 1 so here हम क्या लिखेंगे 99 इंटो 1 प्लस 11 99 इदर आ गया जाएगा उसको हम previous step के remainder से divide करेंगे यानी 11 से divide करेंगे 99 divided by 11 that's 11 9 जाएगा 99 0 0 so हम क्या लिखेंगे 11 इंटो 9 प्लस 0 तो मेरा जो step में remainder 0 आया वो step में जो divisor था that is what is my answer so gcd is 11 I think अभी आपको ग्रीप आ गई है तो अपने आप ट्राइ करो अगर नहीं आता है तो ही वीडियो में देखके ट्राइ करने के solve करो try solve it by yourself stop the video if you are stuck if you can't solve अगर नहीं होता है तो ही वीडियो को आगे प्ले करो इसमें 63 बड़ा है हम क्या करेंगे let me erase this everything from here 63 को हम 42 से divide करेंगे 63 divide by 42 42 1s are 42 3 में से 2 गया 1 6 में से 4 गया 2 इधर हम लिखेंगे 63 42 into 1 plus 21 42 आ गया जाएगा 41 को हम divide करेंगे 21 से 21 sorry 42 है 42 को हम divide करेंगे 21 से 21 2 is 42 that's 0 so 21 into 2 plus 0 so gcd जो हो गया है वो है मेरा 21 now 42 56 में आ जाते है 42 56 में 56 बड़ा है तो 56 को हम 42 से divide करेंगे 56 उसको हम divide करेंगे 42 42 बड़ा 42 नीचे हो गया 4 5 में से 4 गया 1 so this will be 42 into 1 plus 14 42 into 1 plus 14 42 आ गया 42 को हम divide करेंगे 14 14 से 14 3 जा 42 0 0 so that's 14 into 3 14 into 3 now gcd जो है उसका हो गया 14 this one यह हम solve करेंगे 765 65 उसमें 765 बड़ा है 765 को 765 को हम divide करेंगे 65 उसे 65 बड़ा है 65 6 में से 5 गया 1 7 में से 6 गया 1 उपर से 5 now आगे जाएंगे तो 65 2 जा हो जाएगा 130 तो 115 से बड़ा हो जाएगा 65 बड़ा हो जाएगा 65 बड़ा हो जाएगा 65 बड़ा हो जाएगा 0 एदर 11 में 6 गया 5 तो my answer is sorry my BQ plus R is 65 into 11 plus 50 I think there might be a mistake here that's here it's 115 115 ए 11 में से 6 जाएगा तो it will be 60 only yes it will be 60 only so here it's 65 उसका हम डिवाइट करेंगे sorry this is need to be corrected let me check it out again 765 65 1 जा 65 6 में से 5 गया 1 7 में 6 गया 1 5 65 1 जा 65 5 में से 5 गया 0 1 में 6 नहीं जाएगा और 1 को कैंसल करके 0 इदर 11 में 6 गया 5 जाएगा 50 only तो अभी क्या हो जाएगा 50 50 राइट तो 50 इदर हो जाएगा 15 ठीक है because देखो मैं यहां पर कर रहा हूं क्या हुआ 65 को 50 से डिवाइट करना है तो क्या होगा 50 बन जा 50 और इदर हो जाएगा 50 इंटो 3 प्लस 5 अभी आगे 15 आ जाएगा उसको हम क्या करेंगे 5 से डिवाइट 5 इंटो 3 प्लस 0 तो in this case my GCD is 5 GCD is 5 I think you can understand here 120 23 120 बड़ा है 23 चोटा है 23 से डिवाइट किया 120 को 23 से डिवाइट किया 23 फाइजा I think 1 1 5 या 23 5 जहाँ 1 1 5 0 में से 5 नहीं जाएगा तो 2 को कैंसल करके 1 इदर 10 10 में से 5 गया 5 1 में से 1 गया 0 0 इदर हम की हम लिकांगे 23 into 5 प्लस 5 इदर हम लिकांगे 23 चूट 5 से डिवाइट करेंगे 23 5 5 4 जब तट 20 here remaining 3 चूट 5 5 ग्लस 3 फाइड कांगये 5 जहाँ 3 से डिवाइट करेंगे 3 1 3 ब्त 23 आगे लिए2 2 2 ए 2 प्लस 1 नहीं 2 को आगे ले लिया उसको वन से करेंगे 1 into 1 plus 1 right okay now sorry this is 1 into 2 plus 0 क्योंकि 2 को अगर वन से दिवाट करेंगे तो it will be like this 1 2s are 2 and this is 0 so 1 into 2 plus 0 so my final answer is this is not what step required it's not my gcd is 1 gcd is gcd is 1 let's go to the next page this is 38220 this is something that you may find difficult उसमें बड़ा कोन है 38220 बड़ा है 196 से दिवाइड करें 196 बंजा दो में से 6 नहीं जाएगा तो हम क्या करेंगे 8 को कैंसल करके 7 इदर 12 12 में से 6 जाएगा तो 6 7 में से 9 नहीं जाएगा 3 को कैंसल करके 2 इदर 17 17 में से 9 जाएगा तो 8 2 में से बंजाएगा तो 1 now उपर से आया 2 उपर से आया 2 1 8 6 2 अभी हम क्या करेंगे 196 ना 1 7 6 4 1 7 6 4 को माइनस करेंगे क्या हो जाएगा that will be 98 कैसे यह 6 को कैंसल करके 5 इदर 12 12 में से 4 गया 8 5 में से 6 नहीं जाएगा तो 15 में से 6 जाएगा इसको 8 को कैंसल करेंगे 7 15 में 6 गया 9 7 में 7 गया 0 0 0 ठेक है उपर से आया 0 ठेक है अभी 196 को फिर से मुल्टिप्ले करेंगे 5 से that's 980 और आगया 0 तो फर्स टेप में मुझे आंसर मिल गया बले बड़ा दिख रहा है फर्स टेप में मुझे आंसर मिल गया 196 into 195 plus 0 तो यह जो divisor है वो हमारा हो गया GCD नाव यह आपको लगा हो कि मुझे कहां से पता चला कि 196 को 5 से मुल्टिप्ले करना है तो वो तुमें अंदाज लगाना है कि 196 से को मुल्टिप्ले करूंगा तो 980 के करीब आंसर मिलेगा जैसे 4 से ट्राइ करो तो यह मिलेगा तो यह उसके करीब नहीं है तो तुम दूसरा ट्राइ कर सकते हो 196 फाइजा लैक दिस फाइजा 30 फाइजा 45 प्लस 348 लैक दिस तो यह से ट्राइ करके तुम्हें अंसर मिल जाएगा उसके नीचे उसके जैसा ही है bigger one you can try it by yourself इसमें बड़ा नंबर जो है वो है 24871 24871 इसमें division ने किया हुआ है मैंने so I will explain किस तरह से find out करने है उसको हम डिवाइट करेंगे 3466 से यह जो चार डिजिट है और इसके चार डिजिट है तो यह चार डिजिट जो है वो चार डिजिट से छोटे है यानि यह 3466 टेबल में 2487 तो आएगा ही नहीं तो मुझे डायरेक्ट ऐसा कुछ सोचना है जिसमें 24871 बनाएगा और मुझे पता है यह 3466 को 8 से मल्टिप्लाइ करूंगा तो 24000 के करीब-करीब आंसर मुझे मिलेगा तो मैं एग्जा में तो कैल सी होता नहीं है तो मैं इससे ही कर सकता हूं 3466 मुल्टिप्लाइ बाइ मैंने क्या बला 8 या 8 से देख लेते एट सिग्जा 48 एट सिग्जा 48 बस फिफिटी टू एट फोर्जा 32 प्लस 5 37 एट त्रीजा 24 प्लस 3 27 तो यह तो आइधिंक बड़ा हो गया आइधिंक मुझे 3466 सिग्जा करना था इस तरह से तुम्हें सहीं आंसर कहीं न कहीं तो मिली जाएगा अभी मैं 3466 उसको मैं 7 से कर रहा हूं मुझे 24,000 के करीब आंसर चाहिए सबसे करीब यह भी करीब है लेकिन उसके भी करीब 7 6 जा 42, 4, 7 6 जा 42 प्लस 4, 46, 7 4 जा 28 प्लस 4, 32, 7 3 जा 21 प्लस 3, 24, 24, 262 आइधिंक यह अंसर मुझे इसके करीब लग रहा है तो आइशूट गो वेथ 24,700 यहां पर मैं लिखूँगा 24,262 माइनस करेंगे, 1 में से 2 नहीं जाएगा, 7 को कैंसल करके 6, सिधर 11, 11 में से 2 गया तो 9, 6 में 6 गया 0, 8 में से 2 गया 6, 4 में से 4 गया 0, 0 तो मुझे फॉर्स स्टेप में यह मिला, 3466 इंटू 7 प्लस 609 अभी 3466 को बास बना दो और यह जो सब मल्टिप्लिकेशन है वो लिखना है तो आप लोग लिख सकते हो, मैं erase कर रहा हूँ विकाज आइट स्पेस फॉर दिरॉफ वर्क, अभी मैं 3466, 3466 को डिवाइड कर रहा 609 फाइजा करेंगे तो 3045 मिलेगा, तो 2045 मैंने डायरेक्ट किया, 6 में से 5 गया 1, 4 गया 2, 4, 0, 421 अभी यह आगे नहीं हो सकता, मैं डायरेक्ली इदर लिख दूंगा, 609 फाइजा, प्लस 421, यह मुझे कैसे पता चला, 6 फाइजा 30 होता है तो मुझे पता चलिया के 3000 के कर करीब आंसर मिलेगा, 609, 421 को 1 से ही करना पड़ेगा, 421 आगे, 188 तूजा कर सकते हैं, 188 तूजा, 188 तूजा, 188 आगया आगया, 45 से डिवाइजा कर सकते हैं, 45 फाइजा कर सकते हैं, प्लस 8, 45 आगया आगया, यह डिवीजन में डायरेक्ट करना हूं, आप लोग साइट यह से method करके भी कर सकते हैं, इतने सारे sum करने के बाद, आप लोग को समझ आ गया होगा कि कैसे करना है, अभी यह 8 से करेंगे तो, 8 फाइजा 40, 8 फाइजा 40 प्लस 5, then हम 8 को आगे ले रहे, 8 को आगे ले रहे, 5 इन्टू 1 प्लस 3, 5 इन्टू 1 प्लस 3, हम 5 को आगे ले रहे, 1 2 2, next step there is a mistake, it's 1 2 2 2 प्लस 0, so मेरा जो GCD आया, that's 1, because यह divisor 1 है, यह step के अंदर जहाँ पे मुझे 0 मिला, I think यह पूरे पेज में आप लोग को समझ पड़ी, so thanks for watching this video, next video के अंदर हम और GCD के सम गिनेंगे, और उसके बाद हम LCM पे जाएंगे, thank you so much.